जी, मुद्दे यही थे कि पार्टी ने बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस इस बार दिया है, तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, तो उसी के लिए सबको ये हमारी पार्टी के लिए बहुत खुशी का दिन था। और सभी नेतागण और जो कार्यकर्ता हैं और जो भी नवनिर्वाचित सदस्य जीत कर आए, सभी को अध्यक्ष जी ने मुबारकबाद दी और प्रोत्साहन दिया कि सदन में किस तरीके से हम लोगों को पार्टी के लिए काम करना है। तो आज बहुत खुशी का दिन है हम सभी के लिए, बड़ी जीत पार्टी ने हासिल की है।
मैम, आप एक बड़े संस्थान से पढ़ाई करके आई लंदन से, उसके ठीक बाद विधानसभा चुनाव हुए, वहां पे भी आपने मोर्चा संभाला, अब लोकसभा उम्मीदवार बनी, आपको जीत हासिल हुई और PDA फार्मूला था, इसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, जिस तरीके के परिणाम आए हैं, PDA ने ज़बरदस्त परिणाम दिए हैं और हमें बहुत खुशी है कि हम इतनी बड़ी जीत, यूपी में सबसे बड़ी जीत हमारी पार्टी को मिली है और देश भर में तीसरी बड़ी जीत। तो ये PDA के ही स्लोगन से हम इस जीत को और PDA के तर्ज पर जो टिकट बटे हैं उसी से हम ये जीत हासिल कर पाए हैं। और मीटिंग में भी यही बात रखी गई कि अभी ये शुरुआत है, आगे हमें बहुत PDA की लड़ाई को आगे तक लेकर जाना है।
महिलाओं की बातों को आप प्रमुखता से रखती हैं, बीजेपी नारी शक्ति बिल लाई, उसके ठीक बाद अब सपा से 5 महिला सांसद जा रही हैं, क्या महिलाओं के मुद्दे होंगे जिनको आप सदन में उठाएंगी?
देखिए, महिलाओं के सबसे पहले तो भाजपा सरकार ने महिलाओं की जो रसोई है उसका बजट बिगाड़ने का काम किया है और साथ ही में जो बिल पास हुआ है वो अब तक इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया है। तो पिछली बार से महिला सदस्य 4 घटी हैं इस बार, तो ये विचार सोचने का विषय है हम सभी के लिए। और जब तक कानून लागू नहीं होंगे मुझे नहीं लगता कि बेहतर इसमें हो पाएगा। तो कानून लागू होना चाहिए, तभी ज़्यादा से ज़्यादा महिलाएँ संसद तक पहुँच पाएंगी। जी, मुद्दे यही थे कि पार्टी ने बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस इस बार दिया है, तीसरी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है, तो उसी के लिए सबको ये हमारी पार्टी के लिए बहुत खुशी का दिन था। और सभी नेतागण और जो कार्यकर्ता हैं और जो भी नवनिर्वाचित सदस्य जीत कर आए, सभी को अध्यक्ष जी ने मुबारकबाद दी और प्रोत्साहन दिया कि सदन में किस तरीके से हम लोगों को पार्टी के लिए काम करना है। तो आज बहुत खुशी का दिन है हम सभी के लिए, बड़ी जीत पार्टी ने हासिल की है।
मैम, आप एक बड़े संस्थान से पढ़ाई करके आई लंदन से, उसके ठीक बाद विधानसभा चुनाव हुए, वहां पे भी आपने मोर्चा संभाला, अब लोकसभा उम्मीदवार बनी, आपको जीत हासिल हुई और PDA फार्मूला था, इसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, जिस तरीके के परिणाम आए हैं, PDA ने ज़बरदस्त परिणाम दिए हैं और हमें बहुत खुशी है कि हम इतनी बड़ी जीत, यूपी में सबसे बड़ी जीत हमारी पार्टी को मिली है और देश भर में तीसरी बड़ी जीत। तो ये PDA के ही स्लोगन से हम इस जीत को और PDA के तर्ज पर जो टिकट बटे हैं उसी से हम ये जीत हासिल कर पाए हैं। और मीटिंग में भी यही बात रखी गई कि अभी ये शुरुआत है, आगे हमें बहुत PDA की लड़ाई को आगे तक लेकर जाना है।
महिलाओं की बातों को आप प्रमुखता से रखती हैं, बीजेपी नारी शक्ति बिल लाई, उसके ठीक बाद अब सपा से 5 महिला सांसद जा रही हैं, क्या महिलाओं के मुद्दे होंगे जिनको आप सदन में उठाएंगी?
देखिए, महिलाओं के सबसे पहले तो भाजपा सरकार ने महिलाओं की जो रसोई है उसका बजट बिगाड़ने का काम किया है और साथ ही में जो बिल पास हुआ है वो अब तक इम्प्लीमेंट नहीं हो पाया है। तो पिछली बार से महिला सदस्य 4 घटी हैं इस बार, तो ये विचार सोचने का विषय है हम सभी के लिए। और जब तक कानून लागू नहीं होंगे मुझे नहीं लगता कि बेहतर इसमें हो पाएगा। तो कानून लागू होना चाहिए, तभी ज़्यादा से ज़्यादा महिलाएं संसद तक पहुंच पाएंगी।